दोस्तों जय हिंद। आज के क्लास में हम लोग देखेंगे Weber's model of industrial location. नाम से क्या पता चलता है that industries की लोकेशन कहां कहां होनी चाहिए, उसी के रिलेटेड वेबर भाई साहब ने मॉडल रखा था, राइट। तो जी हाँ, ये एक ऐसा इंडस्ट्रियल लोकेशन मॉडल है जो कि आज के समय में भी दुनिया भर में कहीं पर भी इंडस्ट्रीज जो सेटअप होती है वहां पर यह मॉडल जो है अप्लाई किया जाता है, ठीक है। अब इस मॉडल को समझने के लिए चलो पहले कुछ ब्रेनस्टॉर्म करते हैं आपके साथ, राइट। अब ब्रेनस्टॉर्मिंग में हम लोग क्या देखने वाले हैं दैट देखो एक्चुअली में इंडस्ट्रियल लोकेशन अगर देखोगे इंडिया में तो बहुत सारे अलग अलग किस्म के इंडस्ट्रीज होते हैं। वैसे भी इंडस्ट्रीज होता है जो क्या Weight Loosing Industries होता है, वैसे भी इंडस्ट्रीज होते हैं जो क्या Weight Gaining Industries होता है। नाउ अगर आपको नहीं पता है वेट लूजिंग इंडस्ट्री क्या होता है, Weight Gaining Industry क्या होता है, नो डाउट आने वाले स्लाइड्स में पढ़ेंगे, don't worry. और उसी के आधार पर हम लोगों ने ये दो केस स्टडीज भी तो बनाया है ना, इसीलिए तो आपको आराम से पहले इन चीजों को विजुअलाइज करवा देता हूं that actually में ये होता क्या है, उसके बाद आराम से समझेंगे दैट हाँ भैया मतलब Weight Loosing Industries के समय कहां पर इंडस्ट्रीज का सेटअप होना चाहिए, Weight Gaining Industries के समय किस किस फैक्टर्स के आधार पर you know industries का सेटअप होना चाहिए। समझ रहे हो बात? तो चलो एक एक केस डिस्कस करें। सबसे पहले केस वन डिस्कस करते हैं। केस वन में अगर देख लीजिएगा दोस्तों, यहां पर हम लोग डिस्कस कर रहे हैं Weight Loosing Industries के बारे में, ठीक है। अब इसको बल्क रिड्यूसिंग प्रोडक्ट क्यों बोलते हैं, चलो बताता हूं, ठीक है। नाउ हम लोग मान रहे हैं दैट एक पोजीशन है ये वाला जो क्या रॉ मटेरियल वन का पोजीशन है, ठीक है, ये रॉ मटेरियल टू का पोजीशन है और ये मार्केट का पोजीशन है। और यहाँ पे हम लोगों ने क्या कंसीडर किया है, रॉ मटेरियल वन के पोजीशन में हम लोगों ने कोयला कंसीडर किया है, रॉ मटेरियल टू के पोजीशन में हम लोगों ने आयरन का ओर कंसीडर किया है। कोयला और आयरन का ओर से क्या बनाइएगा, अल्टीमेटली आप आयरन बना रहे हैं, है ना, और आयरन का मार्केट सोचो यहाँ है, मैं अज्यूम कर रहा हूँ, ठीक है। अब अगर बच्चे को भी पूछ लेते हैं दैट बच्चा बताओ तो दैट यहाँ पर इंडस्ट्री जो बनेगा कहाँ पर बनेगा, तो बच्चा क्या बोलेगा, यहाँ पर बनेगा? कभी नहीं बोलेगा। बच्चा का कॉमन सेंस ये रहेगा, हाँ सर यहाँ पर बनेगा या फिर यहाँ पर कहीं ना कहीं बीच आजू बाजू बीच में ही बनेगा जी, है ना। तो ठीक है, यही तो हम आपको पूछ रहे हैं। अब यहां पर हम लोग हम लोग पढ़ने क्या वाला है, हम लोग यही पढ़ने वाले हैं दैट ठीक है जहां पर भी बने, बट कहां पर एग्जैक्टली बनेगा in case of weight losing industry और दूसरे वाले केस में in case of weight gaining industries, ठीक है। तो ये क्योंकि अब ये Weight Loosing Industries कैसे हो गया भैया, एग्जाम्पल लेते हैं, ठीक है। सोचो ये कोयला है, राइट। कोयला का हम लोग सोचो 100 किलो ले लो कोयला, है ना, 100 किलो कोयला लग रहा है और आपका 100 किलो आयरन ओर लग रहा है, ठीक है। मैं एक एकदम रफली फिगर ले रहा हूँ, मुझे भी खुद भी नहीं पता है ना दैट हाँ कोयला कितना लगता है, आयरन ओर कितना लगता है, मैं जस्ट एक रफली फिगर आपको समझाने के लिए ले रहा हूँ, ठीक है। 100 किलो कोयला, 100 किलो आयरन ओर, राइट। अब इससे जो फाइनल जो आयरन बना ना, उसका वेट पता है कितना होगा, मैक्सिमम 20 किलो ही हो रहा है। अब आपको सवाल हो रहा है यार यहाँ पर तो 100 किलो लिए यार, यहाँ पर भी 100 किलो, मतलब टोटली 200 किलो का सामान लिए और 20 ही किलो फायदा हो रहा है, है ना, मतलब सिर्फ 10% ही बन रहा है। मतलब क्या हुआ दैट ये कोयला जो है 100% कन्वर्ट नहीं हुआ आपका आपका you know iron ore बनने, मतलब आयरन स्टील बनने में। ये आयरन ओर का जो हम लोगों ने इस्तेमाल किया, इसमें ओर में शायद बहुत सारे इंप्यूरिटीज होंगी जो क्या you know जो छट गई और सिर्फ और सिर्फ जो मेन जो आयरन था उसी को हम लोगों ने आयरन बना, ठीक है। तो वही चीज देखो, यहां से कहीं पर भी आप सोचो यहां पर ही इंडस्ट्रीज क्यों ना सेटअप करो, राइट। यहां से सोचो 10 किलो आप, अच्छा एक कंडीशन ले लेना हूं जहां पे आपका यहां पर इंडस्ट्री है, और दूसरा कंडीशन हम लोग डिस्कस करेंगे जहां पर यहां पर हम लोग इंडस्ट्री सेटअप कर रहे हैं, ठीक है, इसी वाले केस में, केस वन वाले केस में, ठीक है। सोचो केस वन, इस वाले केस में सबसे पहले लेते हैं यहां पर इंडस्ट्री है, ठीक है। तो जब यहां पर आप इंडस्ट्री सेटअप कर रहे हो, मतलब ये 100 किलो आपको इस रीजन से इस रीजन में पहुंचाने में से फॉर एग्जांपल हर एक किलो का एक रुपया लग रहा है, राइट। तो कितना लग रहा है यहां पर, 100 रुपया लग गया, है ना। वहीं पर आपको यहां से भी यहां पर भेजने में हर एक किलो का 100 रुपया लग, हर एक किलो का एक रुपया लग रहा है, तो यहां पर भी 100 रुपया लग गया आपको, है ना, इस, इस डिस्टेंस तक पहुंचाने में। समझ रहे हो बात? अब खुद सोचो, है ना, अब यहां से जो यहां पर डायरेक्टली ट्रांसपोर्ट जो किया जा रहा है ना जी, सीधा, है ना, उसमें ट्रांसपोर्टेशन में आपका टोटल कॉस्ट लग रहा है आपका, आ, you know आप ले लो 800 रुपया, ठीक है। तो 800 रुपया यहां से यहां पहुंचाने में, है ना, और 100 रुपया यहां से यहां पहुंचाने में, 100 रुपया तो बहुत कम ले लिया, से फॉर एग्जांपल आप यहां पे 500 रुपया ले लो, ठीक है, है ना, यहाँ पे 500 रुपये ले लो, क्योंकि ये बहुत ज्यादा भारी है ना। अच्छा मैं क्यों बोल रहा हूँ, क्योंकि ये भारी भी है, पहले तो 100 किलो है, ठीक है, मतलब एक एक किलो का 5 रुपया लगा, यहाँ पर भी 100 100 किलो है, एक एक रुपये का 5 रुपया लगा, है ना, मतलब टोटल 1000 रुपये जो है आपको यहाँ से यहाँ पर फैक्ट्री तक ट्रांसपोर्ट करने में ही लग गया, राइट। और फैक्ट्री से फर्दर जो 20 किलो जो बना ना, 20 किलो का ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट आपने मार्केट तक दिया 800 रुपए, समझ रहे हो बात, है ना, ध्यान देना, 20 किलो का आपने 800 रुपए दिया, है ना, और यहां पे टोटल 500 500, मतलब 1800, टोटल आपका 1800 रुपए खर्चा हुआ, ठीक है, इस केस में, ठीक है। अच्छा ये क्यों, और ये जब खर्चा हो रहा है ना, तो वहां पर कोयला जो यहाँ पे 100, 100 किलो लिया और यहाँ पे जो 100 किलो लिया, वो अल्टीमेटली इनका आउटपुट दोनों का मिलाकर इधर का इसका 10 किलो हुआ, फाइनली इसका 10 किलो हुआ, मतलब 90 किलो जो हुआ ये तो बर्बाद हो गया इसके केस में, और 90 किलो इसके केस में बर्बाद हो गया, मतलब 180 किलो का जो है यहाँ पर कोई आउटपुट नहीं निकला। अल्टीमेटली यहाँ पे जो 100 किलो और 100 किलो लगा है ना, उसका अल्टीमेटली आउटपुट मतलब 200 किलो का अल्टीमेटली आउटपुट 20 किलो ही निकला, है ना, जो कि अल्टीमेटली मार्केट तक पहुंचाया जा रहा है, मतलब 180 किलो का आपको यहीं पर फेंक देना पड़ रहा है या फिर कोई दूसरे काम में यूज करना पड़ रहा है, समझ रहे हो बात। एक तो ये फैक्टर हुआ, ठीक है। अच्छा ये है आपका उस वाले केस में 1800 रुपया लगा जो जहां पर आपका इंडस्ट्री अगर यहां पर सेटअप हो तो, ठीक है। अब अगर हम लोग मान रहे हैं इंडस्ट्रीज अगर यहां पर सेटअप किया जाए तो क्या होगा दैट देखो ये रॉ मटेरियल क्योंकि बहुत ज्यादा भारी है, यहां से यहां तक तो 500 रुपए ही लग रहे थे, बट यहां से यहां तक जाने में उसका सोचो 1000 रुपया लग रहा है, समझ रहे हो। सिमिलरली यहां से यहां तक जाने में भी उसका 1000 रुपए लग रहा है, समझ रहे हो बात। तो यहां पे क्या 2000 रुपए तो यहीं पे खर्चा हो जा रहा है, और यहां से मार्केट तक ले जाने में से फॉर एग्जांपल यहाँ पहले आठ सौ रुपये लग रहा था ना, अभी सोचो चार सौ रुपये ही लग रहा है, ठीक है। तो देखो अब देखो यहाँ से हजार रुपए, हजार रुपए, दो हजार रुपए और यहाँ से यहाँ चार सौ रुपए, ठीक है। मतलब इस केस में जो है हजार प्लस हजार दो हजार प्लस चार सौ, दो हजार चार सौ रुपये लगा, समझ रहे हो बात। तो आप खुद सोचो, और यहाँ पर भी वही होगा दैट हाँ सौ किलो ले जाएंगे, यहाँ पर भी इसको सौ किलो ले जाएंगे, बट एक सौ अस्सी किलो जो है वो वेस्ट चला जाएगा, ठीक है। तो आपको वेस्ट प्रोडक्ट भी जो ट्रांसपोर्ट कर रहे हो, यहां पे केस में थोड़ा कम डिस्टेंस तक आपने वेस्ट प्रोडक्ट ट्रांसपोर्ट किया, यहां तक आपने थोड़ा ज्यादा डिस्टेंस तक वेस्ट ट्रांसपोर्ट किया। आप बताओ, कॉमन सेंस अगर बच्चा को भी पूछोगे तो बच्चा भी बोलेगा सर हम वेस्ट प्रोडक्ट को ज्यादा क्यों ट्रांसपोर्ट करें, वेस्ट प्रोडक्ट को हम लोग कम डिस्टेंस तक ही ट्रांसपोर्ट करते हैं, ठीक है। तो उस केस में जहां पर ऐसे रॉ मटेरियल्स आप यूज कर रहे हैं जिनका Weight Loosing Industries है, तो वो कहां, वहां पर इंडस्ट्रीज कहां पर सेटअप होंगी? ऑफकोर्स यार यहां पर जो दिख रहा है इस वाले केस, क्योंकि यहां पे सस्ता पड़ रहा है ना जी, है ना। और हम लोग तो ह्यूमंस तो रैशनल इकोनॉमिक क्रिएचर है, क्योंकि यहां पर भी जो है ना एजम्पशन में यही क्रिएट किया गया that we humans are rational economic creature, जो कि सब समय सस्ता से सस्ता लागत में हम लोग चीजों को बनाना चाहते हैं, right, of course quality maintain करके, राइट। तो यहां पर हम लोग देखें दैट इस केस में जो है सस्ता पड़ रहा है, इस केस में महंगा पड़ रहा है, तो ऑब्वियस सा बात है दैट इंडस्ट्रीज जो यहाँ पे सेटअप होंगी वो इस वाले इस वाले रीजन के आजू बाजू सेटअप होगी, ठीक है। दैट इज अगर यहाँ पे रॉ मटेरियल वन का ये केस ले, रॉ मटेरियल टू का ये केस ले, ये मार्केट ले ले, तो यहाँ पे अगर हम लोग ये रीजन को मिला देते हैं ना तो इंडस्ट्रीज कहीं ना कहीं यहाँ पर सेटअप होंगी, ठीक है। तो ये है केस वन। क्यों? क्योंकि यहाँ पे बल्क प्रोडक्ट जो है वो रिड्यूस हो रहा है, समझ रहे हो बात? देखो ये तो समझ गए ना दैट वेट लूजिंग या फिर बल्क प्रोडक्ट जो है रिड्यूस हो रहा है। देखो ना यहाँ पे रिड्यूस हो रहा है ना, आप दो सौ, दो सौ किलो ले गए, एक सौ अस्सी, एक सौ अस्सी किलो ही मिला, तो आपका चीजें तो रिड्यूस ही ना हुई जी, है ना। दूसरा केस में आ जाते हैं जहां पर आप लोग केस टू में डिस्कस करेंगे Weight Gaining Industries। अब यहां पर भी सिमिलर, सिमिलर एक कंडीशन लेते हैं, रॉ मटेरियल वन, रॉ मटेरियल टू, यहाँ पे मार्केट ले लेते हैं, है ना। ये एजम्पशन लेना अगेन, है ना, मैं जस्ट समझाने के लिए। अब यहाँ पर ले लो जैसे Weight Gaining Industry बोल रहा है, राइट, मतलब ऐसे प्रोडक्ट को जो आपको जिससे मिलाकर अल्टीमेटली आपका वेट गेन हो रहा है। जैसे आपको सोच लो आपने मैगी केचप खाया, सॉ, सॉस खाया, सॉस, सॉस या फिर कोल्ड ड्रिंक्स का बोतल, ठीक है। तो वहां पे क्या होता है ना दैट आप एक जगह से बोतल ले जा रहे हो, राइट, एक जगह से कोल्ड ड्रिंक्स, वो ड्रिंक्स का शरबत ले जा रहे हो, राइट, एक जगह से उसका ढक्कन ले जा रहे हो, या फिर कोई, मैं मान के कोशिश करो, ठीक है। तो देखो ये अल्टीमेटली इसका वेट कम हुआ, इसका वेट कम हुआ, बट अल्टीमेटली जहां पर फैक्ट्री में जहां पर आप इसको मिला रहे हो तो वहां पर यहाँ बोतल के अंडर में ये वाला ड्रिंक डाला जा रहा है, उसके ऊपर से अंडर एक दूसरा कैप लगाया जा रहा है, उसके ऊपर से सील्ड पैक लगाया जा रहा है, उसके ऊपर से पैकिंग किया जा रहा है, समझ रहे हो बात। तो ये सब जो किया जा रहा है तो अल्टीमेटली पहले तो इसका वेट बहुत लूज कम था, बाद में इसका वेट गेन हो गया, ठीक है। तो उसके इसमें क्या होगा, ये Weight Gaining Industries हो गया, समझ रहे हो बात, देख रहे हो, यही बेसिक डिफरेंस है जो कि आपको समझना पड़ेगा। पहले था Weight Loosing Industries, जहां पर क्या हो रहा था दैट हम लोग ज्यादा प्रोडक्ट सौ सौ किलो का ले जा रहे थे, अल्टीमेटली सिर्फ 200 किलो का सिर्फ 20 किलो ही प्रोडक्शन हो रहा था। बट वहीं पर अगर आप यहाँ पे एक एक किलो का, दो दो किलो का चीज भी ले गए तो अल्टीमेटली जो आपका जो मैन्युफैक्चर प्रोडक्ट बनेगा, मतलब 100 ग्राम का चीज 200 ग्राम का चीज ले गए तो अल्टीमेटली आपका जो मैन्युफैक्चर प्रोडक्ट बनेगा वो 500 ग्राम का बनेगा, ठीक है। देख लो ये सौ, दो सौ ग्राम का, ये 100 ग्राम का बोतल, बट स्टिल जो बन जो रहा है वो 500 ग्राम का बोतल आपका बन रहा है, है ना। आप जो बेचते हो, आप जो खरीदते हो, है ना, 500 ग्राम या फिर 500 लीटर, जो भी यार कुछ भी यार अज्यूम करो ना, है ना। तो उस केस में क्या हो रहा है दैट हाँ आप आप हल्का हल्का चीजों को ले जा रहे हो तो हल्का हल्का चीजों को तो हम लोग लंबा डिस्टेंस तक ले जा सकेंगे ना जी, है ना। तो उस केस में क्या होगा दैट हम लोग जो उस केस में जो इंडस्ट्रीज का सेटअप करेंगे वो अगर इंडस्ट्री के आप मार्केट के सामने रहेंगे तो ज़्यादा सस्ता होगा। आप खुद सोचो, जैसे इसका भी मैं थोड़ा आपका वो इकोनॉमिक्स लगाता हूँ, ठीक है। केस वन, इसमें भी आप एक कंडीशन ले लो, ठीक है, जहां पर आपको नहीं यहां पर इंडस्ट्री रखा है, और एक दूसरा वाला कंडीशन ले लो जहां पर आपने मार्केट के सामने इंडस्ट्री सेटअप किया है, ठीक है। पहला हम लोगों ने एज्यूम करते हैं मार्केट के सामने, तो यहाँ इसका जो सौ की सौ, सौ आपका ग्राम का चीज अगर आप यहाँ से यहाँ पहुंचा रहे हो तो सोचो आपको 100 रुपये लगा, राइट। और यहाँ से 200 रुपये का ग्राम का चीज पहुंचा रहे हो सिर्फ 200 रुपये लगा, ठीक है। और यहाँ से मार्केट के सामने से यहाँ से पहुंचा रहे हो तो थोड़ा भारी मटेरियल हो गया यहाँ पर, तो इसीलिए क्योंकि Weight Gaining Industries है ना, तो 500 ग्राम का हो गया, तो इसीलिए यहाँ से यहाँ पर पहुंचाने में सोच फॉर एग्जाम्पल 500 रुपया लग रहा है, ठीक है। तो 500, 200 और 100 कितना हुआ टोटली 800 रुपये का खर्चा हुआ आपका यहाँ पर। बट वहीं पर आपने सोचो यहाँ से यहाँ पर इसको पहुंचाया, भले ही आपका 70 रुपया ही लग रहा है, यहाँ से यहाँ पर आपने पहुंचाया भले ही आपका 150 रुपया ही सिर्फ लग रहा है, ज़्यादा नहीं लग रहा है, बट यहाँ पर जो 500 ग्राम जो गेन हुआ ना, वो भारी वाला सब वो जो बना, तो उस चीज़ को अगर दूर डिस्टेंस तक पहुंचाओगे तो शायद आपको 1500 रुपये भी लग सकता है, ज़्यादा कॉस्ट भी लग सकता है, ठीक है। तो यहाँ पे 1500 प्लस 150 प्लस 70 रुपया, मतलब आपका सत्रह सौ, you know, बीस रुपया, ठीक है। तो 1720 रुपया आपको यहाँ पे खर्चा हो रहा है। बट वहीं पर यहाँ पर आपको या फिर 1700 रुपया कुछ भी, या फिर 1500 रुपया कुछ भी एज्यूम करो यार, ठीक है। तो यहाँ पर आपको सस्ता पड़ रहा है, है ना। मतलब Weight Gaining Industries के समय हमें यह पता चल गया दैट जो इंडस्ट्रीज का जो सेटअप होता है वह आपका जाके किसके सामने होता है, आपका you know sorry, उसके इसमें आपका इंडस्ट्रीज का सेटअप जो होगा वो मार्केट के सामने होगा, राइट। तो इसको मैं मिटा दे रहा हूँ तो आप ऑटोमेटिकली समझ जाओगे। तो इससे हम लोग ये जरूर समझ गए दैट uh, जहां अगर बात करें वेट रिड्यूसिंग प्रोडक्ट का, ठीक है, तो वेट, माफ कीजिएगा, अगर हम लोग बात करें Weight Loosing Industry का, तो इंडस्ट्रीज का जो मतलब लोकेशन है वो आपका रॉ मटेरियल के सामने होता है। वहीं अगर वाइस वर्सा ले लोगे आप Weight Loosing Industries का, तो उस केस में जो है आपका इंडस्ट्रीज का सेटअप जो है वह मार्केट के सामने होगा, ठीक है, जिससे चीजें सस्ता हो जाए। उसी का जो हम लोगों ने पढ़ा ना, उसी का वाइस वर्सा, खत्म बात, समझ रहे हो बात। तो ये नॉर्मल ब्रेनस्टॉर्मिंग जो है ना, कहीं ना कहीं बहुत ज्यादा जरूरी थी, इससे कि अभी आपको अगर overall Weber's theory model proper तरीके से समझा है तो चीजों को आपको जिससे और भी समझने में आसानी हो सकती है, राइट। तो चलो देखते हैं, अब आ जाते हैं मेन मॉडल के ऊपर, वेबर्स इंडस्ट्रियल लोकेशन मॉडल। आपने चीजों को तो समझ लिया, ठीक है। देखो हम लोग इसको जो है ना, आप कहीं कहीं देखोगे लीस्ट कॉस्ट लोकेशन मॉडल भी आपको बताया जाएगा, ठीक है। So that is also true, ठीक है। लीस्ट कॉस्ट लोकेशन मॉडल बोलिए या फिर वेबर्स का इंडस्ट्रियल लोकेशन मॉडल बोलिए, दोनों सेम है, राइट। क्योंकि दोनों के, दोनों को दिया गया था Alfred Weber जी के द्वारा 1909 में। ये एक जर्मन इकोनॉमिस्ट थे, ठीक है। और इनका भी जो थ्योरी है ना, वॉन थ्यूनेन का जो लोकेशन थ्योरी है, है ना, उसके आधार पर बहुत ज्यादा है, ठीक है। क्योंकि वॉन थ्यूनेन का लोकेशन थ्योरी के आधार पर भी बोला गया था, जैसे मार्केट, मेन मार्केट से दूर जाते रहोगे वैसे जो है इंडस्ट्रियल, मतलब जो एग्रीकल्चर प्रोडक्ट का जो प्राइसेस है ओवरऑल मार्केट प्राइसेस बढ़ते रहती है ओवरऑल, है ना, जिससे किसानों को नुकसान होता रहता है, राइट। तो वैसे ही यहाँ पर भी है काइंड ऑफ that, जैसे रॉ मटेरियल से दूर आप जाते रहोगे, इंडस्ट्री का सेटअप करते रहोगे, वैसे ही जो आपका लागत है ना वो बढ़ जाएगा, अगर वो you know weight losing industries हो, right. But different other kind of industries के लिए वो मैटर लेकिन अलग अलग फैक्टर में हम लोग देखने मिलता है, ठीक है। और इन्होंने कहीं ना कहीं पुल फैक्टर को बहुत ही ज्यादा एम्फेसाइज किया in attracting particular industry to a particular location. Pull factor, push factor, वो हम लोगों ने माइग्रेशन में देखा था ना। पुल फैक्टर, पुश फैक्टर क्या होता है, जो कि आपको धकेलता है, राइट, दैट निकलो इधर से। पुल फैक्टर क्या होता है, जो कि आपको अट्रैक्ट करता है। जैसे सोचो अगर झारखंड में, झारखंड में कोयला मिलता है, झारखंड के आजू बाजू में आयरन ओर मिल जाता है, है ना, और भी डिफरेंट अदर रॉ मटेरियल्स भी मिल जाते हैं, ठीक है। तो क्योंकि वहां पे रॉ मटेरियल मिल रहा है तो वो तो एक अट्रैक्ट कर रहा है ना जी इंडस्ट्री को, ठीक है। तो इनका भी जो वेबर भाई साहब का भी जो लोकेशन मॉडल था ना, उसमें भी इन्होंने एम्फेसाइज किया पुल फैक्टर में, दैट कैसे रिसोर्सेज जो है अट्रैक्ट करती है वेरियस इंडस्ट्रीज को, दैट आओ यहां पर इंडस्ट्रीज को सेटअप करो, ठीक है। और इसी के साथ उन्होंने इंडस्ट्रीज को लोकेशन करने की कोशिश की on the very least cost location model, that is वो कोई भी पोजीशन में हो, it might be near the market, it might be near the resource location, जो कि हम लोगों ने ब्रेनस्टॉर्मिंग सेशन में प्रॉपर तरीके से डिस्कस भी किया, ठीक है। अब देखो इसमें वेबर भाई साहब ने एक्चुअली में उनका कंसिडरेशन क्या था ना, इनका कंसिडरेशन था दैट देखो रॉ मटेरियल जो होता है वो दो टाइप का होता है, एक होता है माफ कीजिएगा गाइस, एक होता है लोकलाइज्ड रॉ मटेरियल, एक होता है ubiquitous raw material. Localised raw material मतलब सिर्फ वहीं पर मिल रहा है, जैसे कोयला, कोयला आपको सब जगह नहीं मिलेगा, राइट। वहीं पर रॉ मटेरियल, अब देखो वाटर भी लेकिन कहीं ना कहीं रॉ मटेरियल ही है, क्योंकि अल्टीमेटली मतलब कुछ कुछ इंडस्ट्रीज में वाटर का जरूरत होता है, कुछ कुछ इंडस्ट्रीज में उसको एज अ कूलेंट इस्तेमाल किया जाता है, बट वाटर का ओवरऑल यूबिक्यूटस है रही है, ठीक है। तो वाटर के पर्सपेक्टिव में अगर इंडस्ट्रीज का सेटअप कर रहे हो तब तो कहीं पर भी कर सकते हो, बट अगर आप चाहो दैट यू नो कोयला या फिर आयरन ओर के पर्सपेक्टिव में, तो आपको उसी रीजन में करना पड़ेगा, ठीक है। और आपको ये भी आप खुद एज्यूम कीजिए ना, रॉ मटेरियल का नेचर भी तो होता है ना, जैसे कुछ कुछ प्योर रॉ मटेरियल्स होता है, कुछ कुछ इम्प्योर। जैसे हम चलो डिस्कस करते हैं, जैसे प्योर है ना, प्योर रॉ मटेरियल कौन सा होता है, इम्प्योर रॉ मटेरियल क्या होता है। हम लोगों ने डिस्कस किया ना पहले वाले केस में, क्या डिस्कस किया दैट आयरन ओर जो ले रहे हैं, कोयला जो ले रहे हैं, आयरन ओर 100% कन्वर्ट नहीं होता इनटू आयरन, राइट। बहुत सारे इंप्योरिटीज है जो क्या चली जाती है, तो वो होती है इम्प्योर रॉ मटेरियल्स, ठीक है। बट वहीं अगर हम लोग बोले प्योर रॉ मटेरियल्स के बारे में, तो जैसे मतलब वो रॉ मटेरियल जिसका आप अगर इस्तेमाल करोगे इंडस्ट्री में और फाइनल जो प्रोडक्ट बनेगा उसका वेट सेम होगा। जैसे आ, जैसे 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 जूट, जूट इंडस्ट्री आपने देखा है, तो जूट का जो रॉ मटेरियल है जिसका वेट है और उसका फाइनल प्रोडक्ट का वेट है, उसमें कोई you know changes नहीं आते, राइट। तो वो कहीं ना कहीं बिल्कुल सेम होता है, तो उसके केस में हम लोग बोल सकते हैं दैट जी हाँ, यह जो है प्योर रॉ मटेरियल है। चलो इसी केस में मैं दो आपको और भी कंडीशन देता हूं, ये आप ना खुद विजुअल देखो, अभी तक तो हम लोगों ने इतना मेहनत कर लिया ना, आपसे कुछ क्वेश्चन पूछता हूं, आप कमेंट सेक्शन में लिखो या फिर आप बताने की कोशिश करो या फिर आप विजुअलाइज करने की कोशिश करो, ठीक है। एक ऐसा केस दे रहा हूं जहां पर आपका रॉ मटेरियल एक ही है, एक ही रॉ मटेरियल से वो प्रोडक्ट बन जाएगा, सोचो, ठीक है। और रॉ मटेरियल का लोकेशन ये वाला है, मार्केट का लोकेशन यह वाला है और सिर्फ एक ही रॉ मटेरियल है। तो बताइए तो इंडस्ट्री सेटअप का होगा, या बच्चा भी बोल देगा दैट हाँ भैया बीचों बीच ही होगा, है ना। बट अगर इंडस्ट्री मतलब, और यूजुअली रॉ मटेरियल के सामने या फिर मार्केट के सामने भी हो सकता है, बट इसमें भी कंडीशंस है, लेकिन इसमें भी कंडीशन है। <laughs> इसमें पहला कंडीशन मैं ये आपको बोल रहा हूं दैट ये रॉ मटेरियल जो है कहीं पर भी मिल सकता है, यहां पर भी मिलता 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 है, और मार्केट सिर्फ यहीं पर है, ठीक है। तो आपका इंडस्ट्री कहां सेटअप होगा? तब आपका इंडस्ट्री जो है ना कहीं ना कहीं बीचों बीच मार्केट के सामने सेटअप होगा। क्यों? क्योंकि आपको रॉ मटेरियल यहां से भी मिल रहा है, जब यहां से सप्लाई होना बंद हो गया आपने यहां से मंगा लिया, जब यहां से सप्लाई होना बंद कर लिया आपने यहां से मंगा लिया, आपको यहां से मंगा लिया, यहां से मंगा लिया, ठीक है, तो आपको कोई परेशानी नहीं है। तो ऑब्वियस सा बात है उस केस में मार्केट के सामने आपका जाके रॉ मटेरियल सेट मतलब इंडस्ट्रीज जो है वह सेटअप होंगी, ठीक है। यहां तक कोई शक? ठीक है, अब इसको मैं मिटा दे रहा हूं जिससे ऑटोमेटिकली आपको आने वाले चीजों को और भी अच्छे तरीके से समझा सकूं, राइट। चलो अब आ जाता है दूसरा वाला केस जहां पर रॉ मटेरियल जो है एक तो प्योर है और साथ ही साथ लोकलाइज्ड है। दैट इज देखो यहाँ पर एक ही रॉ मटेरियल है, बट ये जो यहाँ पर रॉ मटेरियल है ना जैसे जूट, वो प्योर है और लोकलाइज्ड। अगर यहाँ पर सिर्फ जूट अगर पैदा ही हो रही है, ठीक है, तो कहाँ पर इंडस्ट्री बनेगा तब, लेकिन यहाँ पर देखो तब लेकिन मार्केट आपका रॉ मटेरियल के सामने बनेगा, ठीक है। बट वहीं पर अगर ये चीज इम्प्योर हुआ, ठीक है, तो सॉरी ये कहीं पर भी बन सकता है, माफ करना, क्योंकि आप देखो ये प्योर है ना इस वाले केस में, दैट इज यहाँ से यहाँ जितना वेट अगर आप 100 किलो ले जा रहे हो, अल्टीमेटली यहाँ प्रोडक्ट भी 100 किलो का ही बन रहा है, तो आप यहाँ से यहाँ भी 100 किलो का ही खर्चा दे रहे हो, राइट। तो आप कहीं पर भी बना सकते हो, राइट। बट वहीं पर अगर आपको थर्ड कंडीशन दे दे दैट ये इम्प्योर है, तो बताइए तो वो कहाँ पर सेटअप होगा। चलिए इस, ये क्वेश्चन मैं आपको पूछ रहा हूं, बताइए। देखो ये दो कंडीशंस तो हम लोगों ने डिस्कस कर लिया, बट यहां पर बताइए अगर यहां पर रॉ मटेरियल अगर इंप्योर हो तो उस कंडीशन में इंडस्ट्री कहां पर सेटअप होगी। ये कमेंट सेक्शन में मुझे चाहिए आपका, ठीक है। और जिसका, अ, सही आंसर होगा उसको मैं हार्ट पिन कर दूंगा, ठीक है। चलो नेक्स्ट is ubiquitous. Ubiquitous की अगर बात करें तो ये वैसे रिसोर्सेज तो आपको समझ गया दैट जहां पर भी अज-, मतलब अलग-अलग जगह हर जगह ऑलमोस्ट मिलता है, राइट। बट अब यूबिक्यूटस से फॉर एग्जांपल एक कोई ऐसा इंडस्ट्री है जो क्या जहाँ पर इम्प्योर है, जैसे हम लोगों ने अभी पहला वाला केस स्टडी में जो डिस्कस किया था, जहाँ पे आयरन ओर भी चाहिए, कोयला भी चाहिए, है ना, और भी डिफरेंट अदर भी रॉ मटेरियल्स चाहिए, ठीक है। तो उस केस में अगर Weight Loosing Industries हो ना, तब तो हम लोगों ने यहाँ पर डिस्कस करना है दैट हाँ चलो इसी के सामने वो भी सोचो अगर इसमें ये वाला इसमें ज़्यादा इम्प्योर है, ये बहुत ही ज़्यादा इम्प्योर है, that is अगर 100 किलो अगर आप लगा रहे हैं सिर्फ और सिर्फ 0.5 केजी ही सिर्फ निकल रहा है, राइट। तो लेकिन इंडस्ट्री को आप कोशिश करोगे दैट इसके आजू बाजू ही सेटअप हो सके, समझ रहे हो बात। तो ये सब कुछ कुछ बेसिकली लोकेशन है, इंडस्ट्रियल लोकेशन। ऐसे हम लोग जो है इंडस्ट्रीज की लोकेशन भी डिटरमाइन करने की कोशिश करते हैं, राइट। तो इससे क्या होगा दैट हाँ आपको समझ में आ जाना चाहिए दैट हाँ भैया ये क्या होता है, समझ रहे हो बात। यहां तक कोई शक किसी को भी बताओ, अगर अभी भी शक है तो आराम से पूछ ले सकते हो आप लोग, ठीक है। एनीवेज अब हम लोग आ जाते हैं मेन, कुछ कुछ ऐसे फैक्टर्स हैं जो कि alfred weber भाई साहब के द्वारा कंसीडर किया गया था, ठीक है, इंडस्ट्रियल लोकेशन को कंसीडर करने के लिए, that is industrial location हो का, होएगा कहां पर, जिसमें पहला फैक्टर है लेबर, दूसरा फैक्टर है ट्रांसपोर्टेशन, जिसमें ध्यान दीजिएगा ट्रांसपोर्टेशन जो है one of the maximum importance, और उसी का इंपॉर्टेंस जो है हम लोगों ने पहले ब्रेनस्टॉर्मिंग सेशन में डिस्कस भी किया दैट क्या इंपॉर्टेंस है उसका, ठीक है, समझ गए बात। और तीसरा जो है ना दोस्तों, यह है एग्लोमरेशन कॉन्सेप्ट। एग्लोमरेशन कॉन्सेप्ट ये हम लोग आने वाले क्लासेस में, मतलब आने वाले स्लाइड्स में देखेंगे, डोंट वरी अबाउट it, ठीक है, ये भी हम लोग कवर करेंगे, ठीक है। पहला अगर लेबर की अगर बात करें, आप खुद सोचिए ना, जैसे आप, आ, आपको पता है ना झारखंड के आजू बाजू में जो ये इंडस्ट्री सेटअप है, क्यों सेटअप है, क्योंकि वहां पे आजू बाजू सस्ता लेबर मिल जाता है, ठीक है। अब लेबर में भी दो क्वालिटी होता है, लेकिन एक होता है स्किल्ड लेबर, है ना, एक होता है अनस्किल्ड लेबर, है ना। स्किल्ड लेबर की काफी ज्यादा डिमांड होती है, अनस्किल्ड लेबर की उतनी ज्यादा डिमांड नहीं होती है, है ना। बट और इनकी मोबिलिटी भी डिटरमाइन होती है दैट किस टाइप का इंडस्ट्री है, राइट, उसके आधार पर अल्टीमेटली स्किल्ड लेबर का हमें मूवमेंट देखने को मिलेगा। जैसे steel authority of India limited, वो एक सरकारी जॉब है, राइट। अब उसके लिए आपका केरला से भी अगर बंदा हो वो भी चला जाएगा आपका जाके, you know Jharkhand वो भी चला जाएगा, ठीक है, <laughs> तो उसके लिए कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो इस टाइप का अगर सरकारी जॉब भी एक मैटर करता है, बट अगेन आपका वेबर भाई साहब ने सरकारी जॉब ये सब बिल्कुल कंसिडर नहीं किया था, जो क्या अगेन आप एज अ क्रिटिसिज्म लिख सकते हो, है ना, दैट अरे भाई इन्होंने तो जैसा इंडिया में देखा जाता है सरकारी जॉब्स होती है, गवर्नमेंटल जॉब्स होती है, तो उस टाइप के एक्सक्लूसिवली इन्होंने कंसिडर नहीं किया था, इन्होंने जस्ट एक नॉर्मल जॉब कंसिडर किया था, ठीक है। तो एनीवेज लेबर का तो एक फैक्टर होता ही है बहुत महत्वपूर्ण, बट मेन फैक्टर जो है ट्रांसपोर्टेशन का भी है। क्यों? क्योंकि देखो रॉ मटेरियल्स को यहाँ से यहाँ पर पहुंचाने के लिए ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट लग रहा है, रॉ मटेरियल को यहाँ से यहाँ पहुंचाने के लिए ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट लग रहा है, और फाइनल प्रोडक्ट को भी यहाँ से यहाँ पहुंचाने के लिए ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट तो लग ही रहा है, ठीक है। अब वो कैसा रॉ मटेरियल है, वो वेट लूजिंग रॉ मटेरियल है, वेट गेनिंग रॉ मटेरियल है, उसके ऊपर फर्दर डिटरमाइन करता है। और एग्लोमरेशन मतलब सोचो यहाँ पर एक इंडस्ट्रियल कॉम्प्लेक्स है, यहाँ पर एक दूसरा इंडस्ट्रियल कॉम्प्लेक्स है, यहाँ पर एक तीसरा इंडस्ट्रियल कॉम्प्लेक्स है, ठीक है। तो बीच में धीरे धीरे क्या होता है ना दैट, अ, ये जो स्पिल ओवर इफेक्ट के कारण जो है और भी बहुत सारे धीरे धीरे छोटे मोटे इंडस्ट्रियल कॉम्प्लेक्सेस सेटअप होते रहते हैं, होते रहते हैं, होते रहते हैं, जिसके कारण जो है एग्लोमरेशन होने लगता है, ठीक है। मतलब इस, ये इस कंपनी का जो रॉ मटेरियल की जरूरत होती है वो आजू बाजू वाले कंपनीज के आज से भी मिल सकता है, इसका जो जरूरत होता है वो इस इन वाले कंपनीज भी इस, इसको सेटल कर सकते हैं, समझ रहे हो। तो ये हो गया एग्लोमरेशन इफेक्ट, जो कि अगेन जैसा कि मैंने बोला ना आने वाले स्लाइड्स में हम लोग प्रॉपर तरीके से खैर डिस्कशन करेंगे ही, तो ऑटोमेटिकली आपको वहां पे you know थोड़ा ज्यादा क्लैरिटी व्यू में मिल जाएगा, राइट। अभी हम लोग डिस्कस करते हैं फैक्टर्स, ऐसे कौन से फैक्टर्स हैं जो कि वेबर भाई साहब ने कंसिडर किया था, जो क्या you know लोक मतलब इंडस्ट्रियल लोकेशन को ऑल्टर करता है। तो देखो ये सब तो हम एक फैक्टर देखे ही, लेबर ट्रांसपोर्टेशन ये तो फैक्टर है ही, बट क्या हम लोग बोल सकते हैं दैट पानी की अवेलेबिलिटी भी एक फैक्टर है? क्यों नहीं बोल सकते हैं भैया? आप खुद सोचो ना, कोई भी जो इंडस्ट्री सेटअप होती है, जैसे जूट टेक्सटाइल इंडस्ट्री ले लो, उसको पानी तो चाहिए ही ना, है ना। वैसे इंडस्ट्रियल हाउसेस भी हम लोग बोल सकते हैं, ये सब हम लोगों ने पढ़ा है ना, इंडस्ट्रियल हाउसेस, इंडस्ट्रियल कॉम्प्लेक्सेस, ठीक है, ये सब ऑलरेडी इंडियन geography में प्रॉपर तरीके से पढ़ा था। तो ये सब क्या है दैट अगर इंडस्ट्रियल हाउसेस कहीं पर बन गई, इंडस्ट्रियल कॉम्प्लेक्सेस बन गई, तो वो क्या होता है ना दैट एक, अ, आसानी होती है दैट इंडस्ट्रियल फंक्शंस को और भी इजी फॉरवर्ड कैरी करने में, ठीक है, क्योंकि वहां पे कोई दिक्कतें एज सच बड़ी बड़ी नहीं आती है। रोल ऑफ गवर्नमेंट अगर देख लीजिएगा, नो डाउट यार गवर्नमेंट का तो सरकारी बहुत ज्यादा बड़ा रोल है, ठीक है, क्योंकि सरकार है बहुत समय ऐसे जो है ना, जैसे जैसे हमको पता है दैट 1991 के पहले इकोनॉमिक्स वाला दिमाग लगाओ भैया, 1991 पहले जो है काफी ज्यादा सरकारी, अ, कंट्रोल था, है ना, कोई भी इंडस्ट्री के ऊपर, बट इसके बाद वाला जो पीरियड में वो सरकारी कंट्रोल इन्होंने लूज कर दिया, ठीक है। और भी बहुत सारे कॉन्सेप्ट्स आने लगे, जैसे स्पेशल इकोनॉमिक जोन का कॉन्सेप्ट आने लगा, एसईजेड, है ना, एक्सपोर्ट, अ, एक्सपोर्ट प्रोसेसिंग जोन्स का कॉन्सेप्ट आने लगा। हमें पता है दैट एसईजेड और एक्सपोर्ट प्रोसेसिंग जोन्स में क्या डिफरेंस है। एक्सपोर्ट प्रोसेसिंग जोन्स ये वैसे जोन्स होते हैं जहां पर सिर्फ और सिर्फ एक्सपोर्ट मतलब इंडस्ट्रियल एक्टिविटीज ही चलती है, बट वहीं पर अगर एसईजेड ले लीजिए तो ये एक लार्जर फ्रेमवर्क है जहां पर सरकारी मदद तो ज्यादा मिलती ही है as compare to export processing zone, but साथ ही साथ स्पेशल इकोनॉमिक जोन्स में जो है टाउनशिप भी सेटल होती है, स्पेशल इकोनॉमिक जोन्स में जो है डिफरेंट अदर सर्विसेज के भी मुहैया मिलती है, राइट। तो इसीलिए स्पेशल इकोनॉमिक जोन्स की जो कॉन्सेप्ट्स है ना इंडिया में कहीं ना कहीं धीरे धीरे बढ़ रहा है, राइट। तो अगर सोचिए अगर सरकार ने कहीं पे बोल दिया दैट देखो भैया गुजरात के कांडला वाले रीजन में जो है उसको हम लोग एसईजेड घोषित कर रहे हैं, राइट, तो कहीं ना कहीं इंडस्ट्रीज उस रीजन में अट्रैक्ट ज़्यादा होंगी, क्योंकि वहाँ पर एक तो सरकारें जो है सनराइज पीरियड के लिए कुछ टैक्स रिलैक्सेशंस प्रोवाइड करती है, ठीक है। तो खैर ये सब तो खैर इकोनॉमिक्स और जीएस का कॉन्सेप्ट है, ये सब तो आप लोगों को भी पता है यार, वही सबको इंक्लूड अल्टीमेटली ज्योग्राफिकल टर्म्स में इधर कर लो, ठीक है। लॉ एंड ऑर्डर एक बहुत बड़ा सिचुएशन है दोस्तों, क्योंकि जिस जगह में शांति है उसी जगह में कोशिश करती है इंडस्ट्रीज अपने आप को सेटअप करने में, ठीक है। और अगेन वर्क कल्चर तो है ही यार, वर्क कल्चर आप खुद सोचिए ना, गूगल में सब कोई क्यों नौकरी करना चाहता है, फेसबुक में सब कोई क्यों नौकरी करना चाहता है, वो मैं भले ही वो टेक कंपनीज है बट वहां पे क्यों नौकरी, आप अगर गूगल में अगर आपकी नौकरी हो गई ना, आपको सिर्फ सैलरी आपको मिलेगा, ठीक है, आपको खाना सब कुछ फ्री होता है गूगल के ऑफिस में, है ना, आराम से सब कुछ फ्री है, आराम से एक ऑफिस से दूसरे ऑफिस का कॉम्प्लेक्स में जाओ, एकदम गाड़ी भी फ्री मिलेगा, और वो भी एकदम you know automatic गाड़ी, कोई ड्राइवर नहीं है, है ना। तो ये फैसिलिटीज गूगल ने प्रोवाइड किया हुआ है। वर्क कल्चर जो है बहुत टॉप नॉच लेवल का वर्क कल्चर है, इसीलिए लोग वहां पे काम करने की कोशिश करते हैं। तो वैसे ही अगर नॉर्मल कोई इंडस्ट्रीज में भी अगर लोग क्यों काम करने की कोशिश करेंगे, अगर उन्हें वर्क कल्चर प्रॉपर मिलेगा तो ही ना वहां पे काम करने की कोशिश करेंगे जी, नहीं अगर मिलेगा तो क्यों ऐसा चीज़ें काम करने की वहां पे कोशिश करेंगे, ठीक है। तो ये सब चीज़ें हैं। अब हम लोग आ जाते हैं मेन कुछ कुछ इस थ्योरीज का एजम्पशंस दोस्तों, वो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट एजम्पशंस होने वाला है, राइट ना। एजम्पशंस की अगर बात करें तो देखो बहुत सारे एजम्पशंस इन्होंने लिए थे, जैसे मैंने पहले बोला दैट uh, इंसान जो है एक रैशनल इकोनॉमिक क्रिएचर है, राइट, जो कि सब समय प्रॉफिट मैक्सिमाइजेशन करना चाहता है। इसीलिए ना अगर Weight Loosing Industries हो तो वो रॉ मटेरियल के आजू बाजू वेट uh, मतलब इंडस्ट्री को सेटअप करेगा, right, but weight gaining industries हो तो मार्केट के सामने सेटअप होता है, राइट। क्यों? क्योंकि प्रॉफिट मैक्सिमाइजेशन के कारण, समझ लो बात। दूसरा फैक्टर है दैट मतलब जो एजम्पशंस इन्होंने लिया था that isotropic landscape होना चाहिए, that is जो भी लैंडस्केप जो भी कंसीडर किया जा रहा है, है ना, फिजिकली, that is वो अगर प्लेन एरिया है तो प्लेन एरिया ही होना चाहिए, बीच में कोई पहाड़ नहीं आना चाहिए, बीच में you know कोई ऐसा ह्यूज ऑब्स्टेकल्स नहीं आना चाहिए, ठीक है। और कल्चरली भी सेम ही होना चाहिए। ऐसा क्या कभी पॉसिबल है? आप खुद सोचो ना। और यही चीज़ तो आप मतलब इसमें भी लिख सकते हो, क्या ऐसा हो, हो सकता है दैट सोचो ये यहाँ पर बियर का फैक्ट्री है, ठीक है, तो ऐसा हो सकता है दैट यहाँ पर मुस्लिम्स ना रहते हो? बिल्कुल हो सकता है दैट मुस्लिम्स रहते हो, but at the same time वहाँ पर बियर का भी फैक्ट्री है, बट क्योंकि मुस्लिम धर्म में लिखा हुआ है दैट नहीं भैया हम we don't promote these alcoholic things, तो इसलिए कोई भी मुस्लिम वहां पे बिल्कुल कभी नहीं काम करेगा, समझ रहे हो बात। तो देखो कल्चरली भले ही डिफरेंस हो सकता है, बट यहां पर तो इन्होंने बोला ना that culturally भी वो सेम ही होना चाहिए, which is absolutely not seen these days, जो क्या हम लोग इसका negative that is you know point में भी लिख सकते हैं, राइट। मार्केट जो है कहा गया है फुल्ली कॉम्पिटिटिव है, लेबर्स आर ऑलवेज अवेलेबल और इमोबाइल, मतलब जो लेबर जो मिलता है ना इंडस्ट्रीज के सामने में वो सब समय अवेलेबल है। ऐसा देखो सब समय नहीं होता, हर प्रोडक्ट के लिए बिल्कुल नहीं होता, राइट right? क्योंकि अगर सोचो अब यहाँ पर लेबर ऐसा भी तो हो सकता है दैट वहाँ पे सरकारी कुछ ऐसे इनिशिएटिव लाए गए जिससे बच्चे जो है काफ़ी अच्छे पढ़ लिख कर अफसर बन रहे हैं, बाहर में चले जा रहे हैं, राइट। तो वो उस इंडस्ट्रीज को सर्व नहीं करेंगे ना जी, जो क्या उनके पास जनरेशन ने किया है, राइट। कॉस्ट ऑफ ट्रांसपोर्टेशन जो है it is based on weight and distance, है ना। और इन्होंने माना दैट देखो कॉस्ट ऑफ ट्रांसपोर्टेशन, हम लोगों ने तो बोला दैट देखो भाई यहाँ से यहाँ जो है उस रीजन को ले जाएंगे, बट हम लोगों ने ये तो डिस्कस नहीं किया था ना कौन से मीडियम के थ्रू, बट इनका एजम्पशंस के आधार पर इन्होंने एजम्पशन माना था दैट वो जो है हम लोग बुलक कार्ट के थ्रू ले जा रहे हैं, ठीक है। अब देखो ये तब के जमाने में तो बुलक कार्ट काफी ज्यादा डोमिनेंट था, बट अभी के जमाने में तो ट्रैक्टर, ट्रक ये सबसे चला जाता है आराम से, समझ रहे हो बात। तो ये सब कुछ कुछ चीजें थे, एजम्पशंस थी जो क्या इन्होंने माना था, जिसके आधार पर इन्होंने अपने लोकेशन ट्रायंगल का कॉन्सेप्ट भी रखा था। और इनके लोकेशन ट्रायंगल के कॉन्सेप्ट में इन्होंने डिस्टिंक्शन क्लियरली किया था between two types, that is raw material oriented industry, वैसे और इंडस्ट्रीज जो क्या रॉ मटेरियल ओरिएंटेड है, और एक होता है market oriented industries, that is वैसे इंडस्ट्रीज जो क्या मार्केट ओरिएंटेड है। रॉ मटेरियल ओरिएंटेड इंडस्ट्रीज मतलब weight losing industries kind of, ठीक है, जिसमें इंडस्ट्रीज जो ज्यादातर है वो रॉ मटेरियल्स के आजू बाजू ही सेटअप होती है, राइट। और सोचो ये अगर वेट ज्यादा Weight Loosing Industries है तो ये वाला जो लोकेशन है ना इंडस्ट्री का लोकेशन का, वो थोड़ा ज्यादा इंक्लाइन टू दिस रीजन रहेगा, ठीक है, जिससे इसका ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट में यहां से कम खर्चा कम से कम आए, राइट। तो ये चीज है, समझ रहे हो बात। बट वहीं पर मार्केट ओरिएंटेड इंडस्ट्री मतलब वो इंडस्ट्रीज जो क्या Weight Gaining Industries होती है, जो क्या जिसके लिए जिसके लिए रॉ मटेरियल काफी ज्यादा यूबिक्यूटस कहीं पर भी मिल जाता है, ठीक है, तो उस टाइप के इंडस्ट्रीज ज्यादातर कोशिश करती है मार्केट के सामने सेटअप होने को, ठीक है। अब मेन कॉन्सेप्ट जो आ जाता है दोस्तों, ये बहुत खूबसूरत कॉन्सेप्ट है isodapanes का, राइट। अगेन isodapanes का अगर कॉन्सेप्ट अगर आप देखिएगा, देखो इस कॉन्सेप्ट में क्लियरली बोला गया है दैट कैसे लेबर कॉस्ट जो है एक डिटरमाइनर होती है Least Cost Model की, राइट। अब Least Cost Model भी हम लोग उस केस में पढ़ रहे हैं जहां पर Material index जो है एक you know एक नॉर्मल माना गया, material index is greater than one माना गया। अब Material index क्या होता है, देखो ये टाइप के हाई कॉन्सेप्ट्स अगर आपको एडवांस कोर्सेज भी अगर एक्सेस करना है तो आप नो डाउट दोस्तों नीचे के डिस्क्रिप्शन सेशन में लिंक में आराम से जा सकते हो, जहां पर आपको गूगल प्ले स्टोर का लिंक मिल जाएगा। वहां पर आप English में भी है और Hinglish, Hinglish which is composition of English plus Hindi, जहां पर नोट्स English में लिए बनेंगे बट डिस्कस किया हुआ रहेगा हिंदी में, और वहां पर प्रॉपर तरीके से अच्छे तरीके से फुल कोर्स ही आपको एक जगह में स्ट्रक्चर्ड मैनर में मिल जाएगा, राइट। तो वहां पर अगेन आप इन टफ टफ कॉन्सेप्ट्स को भी आराम से इजी तरीके से एक्सेस कर सकते हो। नाउ अगर यहां पर अगर बात करें isodapane की, तो देखो isodapane का कॉन्सेप्ट अगर बात करें तो देखो ये बेसिकली लेबर कॉस्ट डिटरमाइनर है of the least cost location. हम लोगों ने डिस्कस किया था ना दैट अगर रॉ मटेरियल यहां पर हो, रॉ मटेरियल टू यहां पर हो, तो लीस्ट कॉस्ट कहीं पर भी हो सकता है, मतलब लोकेशन ऑफ इंडस्ट्री वो यहां पर भी हो सकता है, यहां पर भी हो सकता है, बट डेटर मतलब वो आ, डिपेंडेंट होना चाहिए that raw material की कैरेक्टरिस्टिक्स कैसी है, राइट right? तो उसी के आधार पर जो है हम लोग लेबर, अगेन लेबर भी मिलता है, राइट। और ऑफ कोर्स isodapane जो है ये एक इमेजिनरी रिंग है, ये कोई एज सच प्रॉपर इस टाइप का लोकेशन नहीं दिया हुआ रहता है, वो तो जस्ट मैं आपको बताने समझाने के लिए बता रहा हूँ यहाँ पर, ठीक है। बट एज सच ऐसा नहीं होता, ठीक है। बट ये एक इमेजिनरी रिंग है, कैसे क्या रिंग है, क्या काम करती है, चलो डिस्कस करते हैं, अच्छे तरीके से समझाते हैं आपको। ओके, जैसे सोचो आपका ये वाला पोजीशन आप देख पा रहे हो, देखो ये वाला मार्केट है, ये वाला रॉ मटेरियल वन, ये वाला रॉ मटेरियल टू, मार्केट थोड़ा निकला भी हो सकता है, it doesn't matters, ठीक है। बट सोचो ये जो फैक्ट्री जो है ना, इस फैक्ट्री का threshold, that is threshold of getting the labours, ठीक है। सोचो ये यहां तक है, ठीक है, मतलब यहाँ का लेबर जो है आराम से यहाँ पे फैक्ट्री में आएगा काम करने, यहाँ का लेबर भी आ जाएगा, यहाँ का लेबर तो खैर आएगा ही, यहाँ का लेबर तो खैर आएगा ही, यहाँ का लेबर तो खैर आएगा ही, समझ लो बात। तो क्या हुआ दैट ये वाला जो फेज है ना, मतलब आपका जहां पर ये पहला वाला है ना, ये वैसा पोजीशन है जहां पर ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट जो है वो कम लग रहा है लेबर को, ठीक है, और यहाँ के लेबर्स बिल्कुल आएंगे यहाँ पे काम करने को, ठीक है। मतलब यहां से सोचो ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट सिर्फ दो रुपया ही लग रहा है हर रोज का, ठीक है, और जितना कमा रहा है ना वो कमा रहा है बहुत ज्यादा, ठीक है, तो ठीक है, चलो ठीक है, है ना। तो ये तो वो वाला सिचुएशन हो गया है ना। अब यहां तक भी ये वाला जो पोजीशन देख रहे हो, यहां तक भी वैसा सिचुएशन है जहां तक मतलब you know आराम से लेबर एफर्ट कर सकता है हर रोज इस फैक्ट्री में जाने को और हर रोज वहां से मुनाफा कमाने को, ये वाला रीजन तक, ठीक है। ये वाला रीजन में तो सब करेगा ही, बट यहां पर जो है कुछ कुछ लेबर्स, देखो अल्टीमेटली स्ट्रेंस होते हैं सबके पास, ठीक है, but still you know labour will manage that. हाँ, अप टिल दिस पोजीशन वो लोग मैनेज कर सकता है, वो यहां पर भी हो, यहां पर भी हो, तो यहां पर भी हो। बट जब इस पोजीशन से अगर लेबर आना स्टार्ट किया तो वो यह देख रहा है दैट देखो भैया ये तो लीस्ट कॉस्ट लोकेशन नहीं है हमारे लिए, ठीक है। क्यों? क्योंकि यहां पे ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट जो है ना वो कॉस्ट सेविंग्स से ज्यादा, सॉरी यहां पर जो ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट है वो आ, आपका जाके कॉस्ट सेविंग्स के इक्वल हो जा रहा है, ठीक है। मतलब जितना आप कमा रहे हो, जितना देखो कमा के खर्चा तो करोगे ही, राइट, उससे कुछ तो सेव करता है ना जी इंसान। जैसे अगर आपका सोचो पचास हजार रुपया सैलरी है, आप दस हजार रुपया तो एटलीस्ट सेव करना चाहोगे ना हर साल, हर महीना, ठीक है। तो ये दस हजार रुपया जो सेव कर रहा है ना, और यहाँ पे ट्रांसपोर्टेशन आने जाने में ही इसको दस हजार लग जा रहा है, मतलब इसका सेव तो गुल्ला हो रहा है, कुछ हो ही नहीं रहा है इस केस में, समझ लो बात। तो ये वाला वो केस हो गया जिसको हम लोग कहते हैं लीस्ट कॉस्ट लोकेशन, ठीक है। मतलब यहां पर जो है सिर्फ आप अपना पेट ही भर पा रहे हो, बट आप कुछ सेव नहीं कर पा रहे हो। और इसके बाद वाला जो पोजीशन से अगर लेबर आ रहा है तो उसको तो बहुत घाटा लग जा रहा है जी, वो तो लीस्ट कॉस्ट लोकेशन है ही नहीं, क्योंकि यहाँ पे ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट जो है ना वो कॉस्ट सेविंग से ज्यादा हो जा रहा है। मतलब अगर आप पचास हजार कमा रहे हो तो चालीस हजार रुपये अपने आप में और अपने फैमिली के ऊपर खर्चा कर रहे हो, और दस हजार रुपये आप बचा रहे हो, बट यहाँ पर जो ट्रांसपोर्टेशन खर्चा हो जा रहा है ना, वही आपका पंद्रह हजार रुपया हो जा रहा है, ठीक है, मतलब उल्टा आपके पॉकेट से देना पड़ रहा है। तो ये तो लीस्ट कॉस्ट लोकेशन नहीं हुआ, ठीक है। तो लेबर कॉस्ट डिटरमाइनर के हिसाब से isodapane जो है ना, ये वाला हुआ isodapane, ठीक है, ये वाला जहां पे लीस्ट कॉस्ट लोकेशन जो है वह हमें देखने को मिलता है। समझ रहे हो, समझ रहे हो बात? तो isodapane का ओवरऑल आप कॉन्सेप्ट विजुअलाइज वे में हम लोगों ने देख लिया है ना। अब आ जाता है मेन जो हम लोगों ने स्टार्टिंग में बोला था ना, एग्लोमरेशन। एग्लोमरेशन में क्या होता है दैट ये क्रिटिकल आइसोडापेन्स जो होता है ना, दैट is जो हम लोगों ने डिस्कस किया है ना, दैट is triangle के बाहर जो ये गुल्ला वाला था, वो ओवरलैप कर जाते हैं बहुत सारे, ठीक है। क्योंकि सोचो अगर पहले एक isodapane यहाँ पे हुआ होगा, ठीक है, ये isodapane था, एक दूसरा स्पिल ओवर इफेक्ट के कारण जो है एक अलग सा इंडस्ट्री सेटअप हुआ जिसका isodapane यहाँ है, अगेन एक अलग सा इंडस्ट्री हुआ जिसका isodapane यहाँ है, अलग अगेन एक अलग सा इंडस्ट्री हुआ जिसका isodapane ऐसा है, ठीक है, अगेन एक ऐसा इंडस्ट्री सेटअप हुआ जिसका isodapane कुछ ऐसा है, एक ऐसा इंडस्ट्री सेटअप हुआ जिसका isodapane कुछ ऐसा है, एक ऐसा इंडस्ट्री सेटअप हुआ जिसका isodapane कुछ ऐसा है, ठीक है। तो देख रहे हो, देखो यहाँ पर एक ऐसा केस है जहां पर तीन इंडस्ट्रीज का isodapane वाला जो लोकेशन है वो यहाँ पर मर्ज कर रहा है, राइट, ये वाला, और ये वाला रीजन में दो रीजन में isodapane है ना। मतलब इस रीजन में जो है ना, मतलब बेसिकली आप क्या बोल सकते हो दैट यहां पर क्योंकि कन्वर्जेंस ज्यादा है तो इसलिए ये वाला रीजन प्राइमरी एग्लोमरेशन का रीजन हो गया, जहां पर बेसिकली बहुत सारे अलग अलग इंडस्ट्रीज का isodapane जो है वो इंटरेक्ट कर रहा है। तो एग्लोमरेशन इंपैक्ट में जो हम लोग ये देखते हैं दैट यहाँ इस इस टाइप के जहां पर एग्लोमरेशन होता है ना, वहां पर बेसिकली एक एडिशनल बेनिफिट प्रोवाइडेड होता है फॉर द इंडस्ट्रियल ग्रोथ. क्यों? क्योंकि यहाँ पे एक तो लेबर भी अवेलेबल है, है ना, और इस रीजन के लिए ये लेबर जो है आराम से यहाँ पर भी जाएगा, ये लेबर आराम से यहाँ पर भी जा सकता है, और रिसोर्सेज भी है ना, क्योंकि बहुत सारे इंडस्ट्रीज एक साथ सेटअप होना स्टार्ट कर देती है, तो इसीलिए यहाँ पे रिसोर्सेज भी बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है। मतलब एग्लोमरेशन इकोनॉमीज जो है वो आप बोल सकते हैं दैट कहीं ना कहीं बूस्ट करती है मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्रीज को, राइट। अब इस एग्लोमरेशन में भी दो एग्लोमरेशन आती है, एक होता है प्राइमरी एग्लोमरेशन, एक होता है सेकेंडरी एग्लोमरेशन। प्राइमरी एग्लोमरेशन वो जहां पर तीन क्रिटिकल isodapane इंटरेक्ट कर रहे हैं, जैसे यहां पर ये देखो, ये वाला, ये वाला, ये वाला, ये तीन isodapane यहाँ पे इंटरेक्ट किया ना, तो इसको हम लोग कहेंगे प्राइमरी isodapane, ठीक है। बट वहीं पर यहाँ पर, यहाँ पर दो isodapane, यहाँ पर और इसका यहाँ पर दो isodapane, यहाँ पर, और अगर एक नया वाला दे लो यहाँ पर, ठीक है, तो यहाँ पर भी दो isodapane, तो उसको हम लोग सेकेंडरी एग्लोमरेशन कहेंगे, ठीक है। तो ये एग्लोमरेशन जोन्स है बेसिकली, समझ रहे बात। तो ये बेसिकली लोकेशन ट्रायंगल्स के आधार पर ही हम लोग ये डिस्कस करते हैं। अब आ जाता है मेन इस ओवरऑल इस थ्योरी का क्रिटिसिज्म। मेन क्रिटिसिज्म तो यह है, देखो देखो अभी हमारे देश में टेक्नोलॉजी ऐसे डेवलप हो गई है ना, जिससे रॉ मटेरियल का जो मार्क रोल है मार्केट फैक्टर में, वो कहीं ना कहीं बहुत ज़्यादा लिमिटेड हो गया, ठीक है। क्यों? क्योंकि देखो अब जैसे बहुत सारे ऐसे रॉ मटेरियल्स होते हैं, आई मीन बहुत सारे ऐसे प्रोडक्ट्स होते हैं जो क्या हम आराम से you know आ, क्या बोल सकते हैं, जैसे आप सोच लो आयरन, आयरन का पहले इस्तेमाल करते थे ना, है ना, आयरन का जो है पहले जो ट्रेडिशनली हम लोग ब्लास्ट फर्नेस में उसको गलाते थे, है ना, बट अभी जो है इलेक्ट्रिक आर्क टेक्निक आ गया है, राइट। तो और वो भी कैसे हम लोग स्पॉन्ज जो आयरन यूज करते हैं ना उसके थ्रू हम लोग यूज कर सकते हैं। तो कहीं ना कहीं पहले जो हम लोग रॉ मटेरियल्स जो यूज करते थे, ब्लास्ट फर्नेस का इस्तेमाल जो होता था वो बहुत हद तक लिमिटेड हो गया, समझ रहे हो बात। यही नहीं, isodapane का जो कॉन्सेप्ट जो है ना उस जगह में बिल्कुल फेड अप हो जाता है जहां पे गवर्नमेंट के पॉलिसीज के आधार पर कोई इंडस्ट्रीज का सेटअप होता है। जैसे आप ले लो भिलाई, है ना, वहां पर जो आपका छत्तीसगढ़ में जो SAIL, steel authority of India limited का जो प्लांट बैठा था वो तो उस रीजन का डेवलपमेंट के लिए ना बैठा था जी, है ना, वो तो वो तो सरकार के कारण बैठा है ना, तो वहां पर तो कोई आपका ये वेबर इंडस्ट्रियल लोकेशन मॉडल बिल्कुल फेल हो गया, है ना। तो यही तो क्रिटिसिज्म आप बोल ही सकते हो ना जी, हर एक सरकार वैसे कुछ डिसीजंस ले सकती है, राइट। ट्रांसपोर्टेशन, पहले बोला जाता था देखो भैया अभी मतलब बोला जाता था दैट यहाँ से कम डिस्टेंस ट्रैवल करोगे तो सौ रुपये लगेगा, ज़्यादा डिस्टेंस ट्रैवल करोगे तो पाँच सौ रुपये, राइट। बट अभी क्या है, आप अगर ट्रेन से से फॉर एग्जाम्पल कन्याकुमारी, सॉरी अगर कश्मीर से अगर दिल्ली आ रहे हो तो आपको सोचो अगर आप एसी में सफ़र कर रहे हो या फिर स्लीपर क्लास में अगर सफ़र कर रहे हो ना, तो आपको शायद यहाँ पर सात सौ रुपये लगे, राइट। बट वहीं पर अगर आप देखो कश्मीर से अगर आप कन्याकुमारी जा रहे हो तो आपको शायद एक हज़ार एक सौ रुपये ही लगे, है ना। बट एक्चुअली में कितना लगना चाहिए था, एक्चुअली दो हज़ार से भी ऊपर लगना चाहिए था, बट स्टिल बहुत कम लग रहा है। मतलब अगर आप लंबा डिस्टेंस ट्रैवल कर रहे हो तो अभी की जो ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट है वो तो चीपर हो जाती है लंबे डिस्टेंसेस के कारण, ठीक है। तो यहाँ पर अगेन वो डिस्टेंस फेल हुआ। No distinction is made between skilled and unskilled labour. जैसे मैंने बोला ना दैट देखो स्किल्ड लेबर भी होती है, लेबर में भी कैटेगराइजेशन होती है, एक होता है स्किल्ड लेबर का, एक होता है अनस्किल्ड लेबर का, ठीक है। अब यहां पर लेकिन वो कैटेगराइजेशन प्रॉपरली कुछ भी यहां पर डिस्कशंस नहीं किया गया था, ठीक है। अब देखो, अब यहां पे एक छोटा मैं बात बोल रहा हूं, देख जैसे अगर स्किल्ड लेबर की भी बात करो ना, पास्ट में ऐसा होता था ना दैट स्किल्ड लेबर काफी ज्यादा मोबाइल होते थे, है ना, मतलब एक रीजन से दूसरे रीजन आराम से जाते थे, है ना। बट अभी के समय में स्किल्ड लेबर की मोबिलिटी उतनी ज्यादा नहीं है। बट वहीं पर अगर अनस्किल्ड लेबर में देखोगे पास्ट में लेस मोबाइल रहते थे, क्यों? क्योंकि पहले तो उनको गांव में ही आराम से इंप्लॉयमेंट मिल जाता था, खेतीबाड़ी करके ही पेट भरा रहते थे, राइट। बट अभी के समय में अगर देखोगे अनस्किल्ड लेबर्स काफी ज्यादा मोबाइल है। जैसे आप देख रहे होंगे ना दैट इतना ज्यादा जो मोबिलिटी होता है अनस्किल्ड लेबर का फ्रॉम बिहार यूपी टू आपका जाके महाराष्ट्र वाला रीजन, गुजरात वाला रीजन, क्यों होता है? क्योंकि उनको वहां पर जब खेतीबाड़ी का ऑप्शन कम हो गया बहुत ज्यादा, ठीक है, और वो लोग चाहते हैं ज्यादा पैसे भी कमाना, तो इसलिए वो लोग डिफरेंट अनस्किल्ड लेबर होकर अलग अलग जगह जाकर माइग्रेट कर जाते हैं, ठीक है। तो पहला का समय अलग था, अभी का केस जो है वो बिल्कुल अलग होगा। ये सब चीजें आपको विजुअलाइज करना पड़ेगा भैया, ठीक है। Demand of good is not considered. जी हाँ, अभी जो हम लोगों ने इतना पढ़ा, कहीं पर हम लोगों ने डिस्कस किया गुड्स के डिमांड के ऊपर भी डिटरमाइन होता है दैट कोई इंडस्ट्री में वो चीज बनेगा क्या नहीं, है ना, वो चीज तो हम लोगों ने नहीं डिस्कस किया। बट एक्चुअली में ये होता है, जैसे कोरोना वायरस के समय आपको पता है दैट पीपीई किट्स, उसके बाद मास्क का जो डिमांड है पूरा दुनिया भर में बहुत ज्यादा बढ़ गया था अचानक से, ठीक है। तो वो हुआ ना दैट अगर डिमांड हुआ तब लोग अगेन मैन्युफैक्चर भी किया और उसको बनाए भी और उसको बेचे भी, ठीक है। अनलिमिटेड सप्लाई ऑफ लेबर जो है ये ऐसा जो कि यहाँ पर माना गया है दैट लेबर सब समय मोबाइल होता है और उनकी सप्लाई जो है सब समय होती रहती है, ऐसा बिल्कुल नहीं है भैया। ये कहाँ पर आप जी रहे हो, कौन से दुनिया में आप जी रहे हो, सब समय थोड़ा ना लेबर आपको मिलेगा, ना ना, ऐसा इन रियलिटी बेसिकली अगर आप देख लीजिएगा ये सब चीज़ें, बहुत सारी चीज़ें जो है ना फालतू फालतू चीज़ें भी यहाँ पे बेसिकली कंसिडर किया गया था, राइट, है ना। ऊपर, ऊपर से आप यू नो वो भी चीज़ें लिख सकते हो दैट कहीं ना कहीं एग्लोमरेशन इफेक्ट के कारण, देखो सोचो एग्लोमरेशन इफेक्ट के कारण जो है ना, जैसा हम लोगों ने डिस्कस किया था, उसके कारण इस रीजन का जो लैंड का कॉस्ट है वो बहुत ज़्यादा हाई हो जाएगा, ठीक है। तो क्या वेबर ने ये सब मॉडल कंसीडर किया था जब डिस्कस कर रहे थे? नहीं, बिल्कुल नहीं, राइट। क्यों नहीं किया था, है ना, क्योंकि ऑफकोर्स यार उन्होंने वो विजुअलाइजेशन उतना नहीं हुआ था। बट अभी के समय में तो एक्चुअली में अगर आप जहाँ पे एग्लोमरेशन रीजन हो रही है वहाँ पे लैंड का कॉस्ट बहुत ज़्यादा बढ़ जा रहा है, है ना, जिसके कारण जो है वहाँ पे अलग काइंड ऑफ सेटलमेंट्स भी प्रॉपर तरीके से हो पा रहा होगा, राइट, है ना। तो ये सब कुछ कुछ चीज़ें हैं, पॉइंट्स हैं, पॉइंट्स ऑफ क्रिटिसिज्म है जो कि आप आराम से Weber's Model में लिख सकते हैं, जिसके थ्रू आप इस चीज़ को यू नो फर्दर आपने अपने आंसर्स को भी इलाबोरेट करके लिख सकते हैं, right. So anyways guys, this was all about the discussion of, uh, Weber's industrial model. और इसी के तरह अगर डिफरेंट अलग-अलग लेसन्स को पूरा geography optional के कोर्स को अगर आप एक्सेस करना चाहते हैं तो दोस्तों जैसा कि मैंने पहले ही बोला, Hinglish as well as English दोनों में हम लोगों ने स्मार्ट क्लासेस ऑलरेडी लॉन्च किए हैं, जाइए और आराम से आप इसको एक्सेस भी कर सकते हैं। और अगर अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, डू सब्सक्राइब इट, क्योंकि जितने भी ये लेसन्स बनाता हूँ एटलीस्ट उसका नोटिफिकेशंस तो आपको मिल जाए, ठीक है। चलो एनीवेज, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, बाय बाय, टेक केयर।